नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है हमारे MP real farming YouTube channel पर। आज हम अपनी मसूर की नोनाई स्टार्ट करा दिए हैं। किस तरीके से हो रही है बताते हैं आपको। ये देखिए किसान भैया, हमारी मसूर की फ़सल है, उसकी नोनाई स्टार्ट हो चुकी है। जब हमने उसको नवंबर में बोया था और अभी इसकी नुनाई चालू हो गई है और किस तरीके से हो रही है देख सकते हैं। ये तीन लोग आए हैं इसको नींदने के लिए। लेकिन अभी अब फ़सल बताते हैं आपको पहले तो। ये देखिए मसल, मसूर की फ़सल लगभग चार महीने की हो, साढ़े तीन महीने की हो गई है। और अभी इसको बारिश हुई है परसों के दिन ही तो ये काफ़ी ज़्यादा खड़ी थी तो लेट गई है क्योंकि हवा वगैरह के कारण ही। तो हमने अभी ये काफ़ी हद तक आ गई है। ये देखिए काफ़ी पीलापन हो गया है तो इसकी नोनाई हमने स्टार्ट कर दी है, जो कि दो से तीन दिन लगेंगे इसको नोनाई होने में। फिर इसको हम इकट्ठा कर लेंगे ट्रॉली से, फिर इसको थ्रेशर के माध्यम से गाह लेंगे। ये देखिए कुछ कुछ पौधे काफ़ी सूख चुके हैं, इसको निकाल के बताते हैं हम आपको। ये देखिए अभी ये इसमें मसूर के बीज बन चुके हैं और कुछ कुछ में अभी हरे हैं। अभी अभी बारिश हो गई है तो देख सकते हैं आप काफ़ी गीली ज़मीन हो गई है, पैर से दब रही है। हमने इसका अभी उखाड़ने में कोई भी काफ़ी दिक्कत नहीं आ रही क्योंकि ये ज़मीन नरम होने के कारण इसको पकड़ के पौधे को इस तरीके से उखाड़ लिया जाता है और उसमें ज़्यादा ताकत नहीं लगती है। लेकिन फलियां भी देखिए आप काफ़ी अच्छी आई हैं। हमने इसमें दो बार टॉनिक का उपयोग किया है, एक बार उन्नीस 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 का उपयोग किया है और दूसरी बार में सागरिका और नैनो यूरिया का छिड़काव किया है। इसमें काफ़ी अच्छे फल फूल आए हैं। इसका कितना उत्पादन मिलेगा हम आपको वीडियो में भी बनाकर दिखाएंगे। ये हमने सात किलो मसूर बोया था। अब इसका कितना उत्पादन मिलेगा ये तो गहा के और बेचने के बाद ही पता चलेगा। ये देखिए कुछ, ये देखिए इसमें चूहे वगैरह बोल रहे हैं, चूहे वगैरह के बच्चे हैं छोटे छोटे, दो तीन हैं शायद। ये फसल को बहुत ख़राब करते हैं। बारिश हुई है और पूरी लोट गई है फसल, तो काफ़ी टाइम लग रहा है इसको उखाड़ने में। कुछ कुछ जगहों पर खरपतवार भी है। इसी तरह ये चने की फसल भी देख सकते हैं आप हमारे, काफ़ी ज़्यादा खड़ी थी और काफ़ी हवा और ओले बारिश भी हुई है तो काफ़ी लोट गया है। तो अब इसमें अब पंद्रह बीस दिन का टाइम लगेगा। अभी फली अवस्था में भी है और फूल भी आ रहे हैं। अभी कुछ कुछ जगहों पर फली बनने लगी हैं। चने की स्थिति भी देख सकते हैं आप।
चने के तो हाइट काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है अच्छा फुटा हुआ है। लेकिन ये देखिए फलियाँ भी अच्छी आ गई हैं, लेकिन अभी दाना भरने के लिए रह गया है इसमें। पाँच छः दिन में हर दिन दाना बढ़ते जाएगा। ये देखिए चने की स्थिति और मसूर की स्थिति देखिए काफ़ी लोड़ गई है। अब इसको भी लेबरों के माध्यम से ही कटाना पड़ेगा, क्योंकि हार्वेस्टर वगैरह से तो कटाना बहुत दिक्कत ही रहती है, ज़्यादा मात्रा में गिर जाते हैं। इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं MP real farming YouTube channel पर। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.